हिंदी सिनेमा में दशक चाहे 50 का रहा हो, 60 का रहा हो या फिर 70-80 का एक खुबसूरत अभिनित्री की चर्चाएं हमेशा ही रही हैं। आज के समय में तो कंप्यूटर और मुवाइल ने दुनिया ही बदल दी है। बरना एक समय था इन खुबसूरत अभिनित्रियों की सिनेमा के परदे पर एंट्री करते ही सिनेमा हाल तालियों और सीटियों की आवाज से गूंज उट सकता। खैर अफ सिनेमा का बो दोर तो नहीं रहा और नाही बो अभिनेत्रियां लेकिन उनके काम के फाइन और चाहने वाले आज भी करोडों की तादात में हैं तो चलिए आज के इस वीडियो में एक बार फिर से याद करेंगे सतर और असी के दसक की नीली आखों बाली और खुबसूरती के मामले में शिखर को छूने वाली अभिनेत्री सारीका ठाकुर के बारे में सारीका का जनम 5 दिसंबर 1960 को हुआ था लेकिन जब यह उम्र में काफी छोटी थी तब इनके पिता इनके परिवार को छोड़ कर कहीं चले गए इसी वज़े से इनका लालन पालन इनकी मा कमल ठाकुर के हाथों में आ गया लेकिन इनकी मा दुनिया की और बच्चों की मा से बिल्कुल बिपरीद थी क्योंकि कोई भी मा ये नहीं चाहेंगी कि मेरी बेटी पांच या छे साल की उम्र में फिल्मों में काम करके मुझे पैसा दे लेकिन सारिका की मा ने ठीक ऐसा ही किया और इसी लिए जिस उम्र में सारिका को स्कूल जाना चाहिए था उसी उम्र में अपनी मा की बदौलत सारिका पहुँच गई मुंबई के फिल्म एस्टीडियोज और काम की तलाश करने लगी धीरे दीरे इन्हें फिल्मों में चायल प्रजला की शारिका ने कुछ किता में 1500 रुपे खर्च कर के खरीदी हैं तो इनकी मा ने इनकी अच्छी तरह से पिटाई कर दी क्यूंकिा सारिका अपनी मा की मर्जी के विना कहीं वी कोई भी पैसे खर्च नहीं कर सकते थी बैसे मि Titus सभी जानते हैं कि ऐसरीका ने चाइ पहली वार यंग अभिनेतरी के ताउर पर अभिनेता सचिन के साथ ना जराइं लेकिन उसी वक्त इनकी माता ने इनके जमा पैसों से मुंबई में कई फ्लेट खरीद कर इनका पूरा पैसा खर्च कर दिया इसी बज़े से सारी का बेघर हो गई ऐसा कहा जाता है कि कई दिन तो इन्होंने अपनी गारी में ही बिताए और अपने जीवन को आगे बढ़ाती रही इसी बीच इने पैसों की जरूरत पड़ी जिसमें इनके दोस्तों ने काफी मदद की खैर धीरे धीरे ये अपने संघर से उभरी और 1975 की फिल्म गीत गाता चल के बाद इनकी पहचान फिल्म इंडिस्ट्री में बन गई इसके बाद इन्होंने कुछ और हिंदी और माराथी फिल्मों में सचिन के साथ काम किया सारिका का चेहरा मोरा पश्चिमी देशों की लगतियों की तरह दिखता था इसलिए इन्हें जायतर कुछ बैसे ही किरदार दिये जाते थे इसी बज़े से ये काफी परेशान भी रहा करती थी लेकिन अपने गईर भारती लुक के बाब्यूद भी कवी सारिकाजी फिल्मों में हिरोन के तोर पर नजर आई तो कवी साइड कैरेक्टर्स में इसी तरह से इनकी गाड़ी फिल्मों में चलती रही इसी बीच इन्हें बड़े बड़े एक्टर्स के साथ कई फिल्में की जिन में दिल और दीवार जानी दुस्मन, क्रांती, दौलत, सत्ते पे सत्ता, तीसरी आंख, बदले की आंख जैसी कई फिल्मे हैं जिनकी फहरिष्ट बड़ी लंबी है जिनका नाम गिनाना साइद इस वीडियो में संभब नहीं है लेकिन हाँ यहाँ पर आपको बता दें, इन्होंने हिंदी सिनेमा के लगभग अपने समय के सभी सूपरिश्टेर्स के साथ काम किया और इनका ये फिल्मी सफर चले ही रहा था कि इन्होंने सान 1988 में दक्षनी फिल्मों के मशूर अभिनेता कमल हसन से साधी कर ली हलाकि कमल हसन साहब सारिका से साधी करने से पहले भारतिय डांसर वारी गडपत से 1978 में शाधी कर चुके थे लेकिन सारिका से साधी करने के लिए कमल हसन साहब ने वारी गणपति को तलाग दे दिया और सारिका से साधी कर ली आपको बता दें कमल हसन और सारिका की बड़ी बटी स्रूती का जन्म 1986 में हुआ था जवकि इन दोनों की शादी 1988 में हुई क्योंकि इसका सिर्फ एक ही कारण था कमल हसन और सारिका का साधी से काफी पहले से रिष्टा चलता चला रहा था और फाइनली सं 1988 में कमल हसन सहाब ने अपनी पहली पतनी वारी गड़पती को तलाग देने के बाद 1988 में ही सारिका से शादी कर ली इस शादी के बाद सं 1991 में इनकी दूसरी वेटी ऐक्शरा हसन का जन्म हुआ हलाकि शादी के बाद सारिका ने फिल्मों में काम करना बंद कर दिया और अपने परिवार में बैस्त हो गई लेकिन ये रिष्टा भी 16 सालों के बाद सन 2004 में तलाक में बदल गया लेकिन इनकी दोनों बैटियां सुरूती हसन और अक्षरा हसन ने पिता के पास ही रहने का निर्णे किया कमल हसन सहब से तलाक होने के बाद सारिका फिर से मुंबई आ गई और फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया अपनी इस दूसरी पारी से इन्होंने बाबूल तहान ये मेरा इंडिया जब तक है जान और सन 2016 में रिलिज फिल्म बारवर देखों में काम किया और इसके साथ ही इन्होंने टीबी पर भी डेब्यू किया जिसमें सोनी टीबी के शो इउध में ये अमिताब बच्चन के साथ नजर आई तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आज का सतर और रसी के दसक की खुबसूरत और चर्चित हीरोईन सारिका जी पर आधारित ये वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक और अपने दोस्तों के पास वाटसेप और फेस्बुक पर सेयर भी कर सकते हैं और हमें अपने कोमेंट्स के माध्यम से वताईएगा कि आपको सारिका जी का अभिने और फिल्मे कैसी लगती है और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि हमारे विभिन अपलोड हो चुके वीडियो और अपलोड होने वाले वीडियोज देखने को मिलते रहें तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए नमस्कार